Hello everyone, welcome back to my channel. तो जैसा आपने मेरे थंबनेल और टाइटल में देखा होगा कि इस वीडियो में हम कोई भी टॉपिक या कोई चैप्टर नहीं डिस्कस करने वाले हैं। We will discuss about the online classes and आप लोग किस तरीके से lockdown में इफेक्टिवली पढ़ सकते हैं, उस चीज़ की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मैं कोई टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं बताने वाली हूँ, ना ही कोई टाइम टेबल, एक पर्टिकुलर टाइम टेबल आपको बताने वाली हूँ कि आप ये फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। नहीं, कुछ बातें हम इस वीडियो में करेंगे। क्या है ना, बहुत टाइम से मैं ऐसा नोटिस कर रही हूँ बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो मेरे साथ इंटरेक्ट हैं कि यार ऑनलाइन वो लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की कंप्लेन है कि ऑनलाइन क्लासेस इफ़ेक्टिव नहीं हैं, वो लोग ऑनलाइन स्टडी नहीं कर पा रहे हैं। So I just want to ask a single question, यार क्यों नहीं पढ़ पा रहे ऑनलाइन, क्या प्रॉब्लम है? ज़रूरी तो नहीं है ना कि पढ़ाई सिर्फ चार दीवारों के अंदर ही हो सकती है। अगर हम लोग सीरियस हैं, अगर हम लोग इंटरेस्टेड हैं तो हम कहीं से भी पढ़ सकते हैं, घर से भी पढ़ सकते हैं। हाँ, offline study I know live teachers available होती हैं तो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन में हम लोग अच्छे से पढ़ पाते हैं। बट यार अब ऐसी सिचुएशन है तो थोड़ा बहुत तो एडजस्ट करना पड़ेगा। और ऑनलाइन क्लासेस इतनी भी बुरी नहीं है, I mean zoom classes हैं, टीचर्स इतना ज़्यादा एफर्ट्स डाल रही हैं हम लोग के लिए, वो जूम क्लासेस पे रेगुलर क्लासेस ले रही हैं। एंड यूट्यूब जैसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत सारे टीचर्स हमें मिलते हैं, हम लोग अपने डाउट्स बहुत ईजीली क्लियर कर सकते हैं। तो आई थिंक ऑनलाइन क्लासेस में उतनी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। पहले वाली सिचुएशन में जब हम लोग मतलब ऑफलाइन स्टडी करते थे, रेगुलर स्कूल्स जाते थे, कोचिंग्स जाते थे, तो भी हम लोग की कंप्लेन रहती थी कि यार सात आठ घंटे हमारे स्कूल्स में चले जाते हैं और कोचिंग्स पे चले जाते हैं, तो हमें सेल्फ स्टडी का बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता। ये कंप्लेन हमारी पहले भी रहती थी। और अब जब हमें ना स्कूल से ना कोचिंग से हमें पूरा टाइम फ्री मिला है, तो भी हमारी कंप्लेन है कि यार हम लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं because ना हमारे पास स्कूल्स हैं और ना हमारे पास कोचिंग्स है। तो इसका मतलब ये है ना कि सिचुएशन पहले अलग थी और अब बिल्कुल अपोजिट है। जो सिचुएशन हम उस टाइम चाहते थे अब वो हमें सिचुएशन मिली है, लेकिन तब भी हम लोग खुश नहीं हैं। इसका मतलब ये है ना कि सिचुएशंस हमारे हाथों में नहीं है, हम सिचुएशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते। हम लोग को अपने आप को चेंज करना पड़ेगा। इस चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ साथ हमें अपने आप को अडाप्ट कराना पड़ेगा, हमें ऑनलाइन पढ़ना होगा। और याद रखना, अगर हम लोग ये सोचें कि यार कोई बात नहीं, lockdown है, हम लोग अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, अगर आप नाइन्थ क्लास में हैं या फिर एलेवेंथ क्लास में हैं और आप ये सोच रहे हैं कि कोई बात नहीं, बोर्ड्स थोड़ी हैं, नहीं भी पढ़ेंगे अच्छे से तो क्या चला जाएगा, परसेंटेज आपके काफ़ी अच्छे आ जाएंगे। क्योंकि ऑनलाइन टेस्ट में ऑब्वियसली चीटिंग होती होगी, कोई दस भी दस बीस परसेंट बच्चे ही ऐसे होते होंगे जो ईमानदारी से पेपर देते होंगे। चीटिंग तो सभी लोग करते हैं, परसेंटेज भी काफ़ी अच्छे सब बच्चे गेन कर लेंगे, बट यार फिर भी ना नेक्स्ट क्लास में आपको काफ़ी दिक्कत आ सकती है। If you are in class ninth, tenth में बहुत दिक्कत आएगी क्योंकि टेंथ क्लास का बेस जो है वो नाइन्थ से ही क्लियर होता है। If you are in class twelfth तो sorry if you are in class eleventh तो आपको ट्वेल्थ में काफ़ी दिक्कत आएगी क्योंकि ट्वेल्थ का बेस इलेवेंथ से ही क्लियर होता है। तो ये बिल्कुल मत सोचना कि हम लोग lockdown में अच्छे से नहीं भी पढ़ेंगे तो भी अच्छे परसेंटेज गेन कर लेंगे, मार्क्स काफ़ी अच्छे आ जाएंगे, बट यार आगे वाली क्लासेस में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। इस साल बेनिफिट मिलेगा लेकिन नेक्स्ट ईयर नुकसान आप ही का है। तो I will just recommend you कि ऑनलाइन क्लासेस से पढ़िए, बहुत अच्छे से ऑनलाइन भी पढ़ाई हो सकती है। जूम क्लास पे आप लोग कोई भी जूम क्लास स्किप मत करो, जो भी डाउट्स हैं आप लोग ऐसे ही पूछो टीचर से, आप लोग टीचर्स को कॉल कर सकते हो। पहले तो ये था ना कि एक बाउंड्री के अंदर थे हम लोग, इस पर्टिकुलर टाइम पे आपको कोचिंग से आना है और उसके बाद बस आपको घर पढ़ना है, डाउट है तो नेक्स्ट क्लास में। अब तो आप लोग टीचर्स को कभी भी कॉल कर सकते हो, कभी भी आपके डाउट्स क्लियर हो सकते हैं। और सेकेंड थिंग, एक टाइम टेबल, एक स्केड्यूल मैं आपको बताऊंगी जो कि मैं फॉलो करती हूँ और बिलीव मी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं इससे। तो आपके जो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, I recommend you कि theory subjects like business studies, economics, social science, science, ये सारे सब्जेक्ट्स हमें या तो मॉर्निंग टाइम में पढ़ने चाहिए या फिर नाइट टाइम में। मॉर्निंग टाइम में क्या होता है ना, जल्दी उठ जाओ, जब आ, कोई भी ना उठाओ आपके फैमिली में, उस टाइम पे उठ के थ्योरी सब्जेक्ट्स पढ़ लेना चाहिए। उठो, टी या फिर कॉफ़ी जो भी आप प्रेफर करते हो वो लो, थोड़ी वॉक करो। लाइक मैं ये नहीं कहूँगी कि बिल्कुल उठते से बुक उठा के बैठ जाओ, नहीं, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हमें अपने आप को भी देने चाहिए, अपने आप को देने चाहिए, स्मार्टफोन्स को नहीं। तो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स अपने आप को दो, थोड़ा जो भी सुबह के टाइम पे आपको अच्छा लगता है वो करो और फिर पढ़ने बैठ जाओ। सुबह के टाइम में ये फ़ायदा होता है ना कि यार माइंड बिल्कुल फ्रेश होता है हमारा, हमारे दिमाग बिल्कुल खाली होता है उस टाइम पे, ज़्यादा टेंशन्स नहीं होती हैं, पूरे दिन की कुछ भी थकान वगैरह नहीं होती है, हम बिल्कुल फ्रेश फील करते हैं उस टाइम पे। तो उस टाइम पे थ्योरी सब्जेक्ट्स बहुत ही ज़्यादा सही रहता है। अगर नाइट टाइम पे आपको अच्छा लगता है थ्योरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ना तो आप नाइट टाइम पे भी पढ़ सकते हैं, it depends on you, हर किसी का अपना अपना होता है, जिस टाइम पे उन लोग को सही लगे। तो रात में अगर आप लोग प्रेफर करते हैं थ्योरी सब्जेक्ट्स पढ़ना तो फिर दिन के टाइम में सो जाइए, अच्छे से नींद ले लीजिए, रात में लाइट डिनर लीजिए एंड then आप लोग जो है रात के टाइम में भी पढ़ सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप लोग के लिए मॉर्निंग टाइम सही है या फिर नाइट टाइम सही है। बाकी का जो पूरा दिन बचा हुआ है उसमें प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स पढ़िए। Practical subjects like maths, accounts, इस टाइप के सब्जेक्ट्स हम लोग पूरे दिन भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स में ज़रूरी नहीं है कि हमारा कंसंट्रेशन पावर पूरा होना चाहिए। हम लोग शोर शराबे में भी ये सब्जेक्ट्स जो हैं वो पढ़ सकते हैं, म्यूज़िक सुन सुनते सुनते भी पढ़ सकते हैं। तो ये टाइम टेबल मैं फॉलो करती थी, अगर आपको अच्छा लगे तो आप लोग भी फॉलो कर सकते हो, या फिर आपका एक पर्टिकुलर जो आपने टाइम टेबल बना के रखा है आप उसे फॉलो कीजिए। मतलब यार मैं यहाँ पे कोई आपको एक पर्टिकुलर टाइम टेबल नहीं बताऊंगी, मैं सिर्फ आपको रेकमेंड करूँगी कि ये टाइम टेबल मैं फॉलो करती थी, आप लोग को भी अगर सुटेबल लगे तो आप लोग फॉलो कर सकते हैं। और यार इस टाइम पे इतना ज़्यादा टाइम मिला है ना कि हम लोग सैम्पल पेपर्स भी बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। पहले हमें नहीं मिल पाता था, पहले हमें स्कूल्स, कोचिंग्स इन सब की टेंशन रहती थी तो हम लोग पहले नहीं कर पाते थे, लेकिन अब हम बहुत सारे सैम्पल पेपर सॉल्व कर सकते हैं, केस स्टडीज़ या बिजनेस स्टडीज़ की अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा टाइम मिला है, पढ़ाई के साथ साथ दूसरी एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं। दूसरी एक्टिविटीज़ का जनरली पहले टाइम नहीं मिल पाता था, ये टाइम बहुत ही अच्छा मिला है मत गवाओ ये टाइम, इसके बाद ये टाइम शायद कभी ना मिले और ऑब्वियसली कभी नहीं मिलेगा इसके बाद ये टाइम। तो बहुत ही अच्छा टाइम मिला है, पढ़ाई के साथ साथ हम दूसरी एक्टिविटीज़ पे भी ध्यान दे सकते हैं जो हमें करना अच्छा लगता है। सो, बिल्कुल भी ये जो मेंटालिटी है दिमाग से निकाल लो कि ऑनलाइन स्टडीज़ नहीं हो सकती, ऑनलाइन स्टडीज़ भी हो सकती है। अभी नहीं बल्कि मैं तो lockdown से पहले भी ऑनलाइन स्टडीज़ ही करती थी, मुझे बहुत अच्छी लगती है। अपने घर के कंफर्ट से आप लोग पढ़ सकते हो यार, आपको आपका टाइम कितना बच रहा है। कोचिंग्स जाने के लिए इतना ज़्यादा मतलब वो रहता था ना, आधे घंटे पहले से ही टेंशन होने लग जाती थी कि यार कोचिंग जाना है, कोचिंग जाना है। अब तो कभी भी बस मतलब जो भी आपकी ऐप वगैरह आप जिसमें पढ़ते हो, जूम क्लास वगैरह ओपन करो और कभी भी बैठ जाओ, कोई टेंशन ही नहीं है। मतलब बहुत ही अच्छा टाइम मिला है, ऐसा टाइम फिर कभी नहीं मिलेगा। So I will recommend you कि बिल्कुल भी ये जो टेंशन है कि ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो पा रही है, वो निकाल दो अपने माइंड से। ऑनलाइन भी आप लोग स्टडी कर सकते हैं बहुत अच्छे से। सो आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, जितना हो सके share कर दो वीडियो को। और मैं चाहूँगी कि आप अपने सजेशंस मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, सो दैट मुझे पता चल सके कि आप लोग किस हिसाब का टाइम टेबल फॉलो करते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।